एक वक्त हुआ करता था कि India को अमेरिका में लॉबिंग करनी पड़ती थी अपने मफाद के लिए और पाकिस्तान के खिलाफ भी, लेकिन अब ये मौका आ गया है कि अमेरिकी कांग्रेसमैन जो हैं वो खुद ही लगे हुए हैं। अमेरिकी सेनेटर हैं मार्को रूबियो, उन्होंने एक US India defence cooperation act जो है उसको एक्सपैंड करने की बात की है। ये जो डिफेंस जो जिसे कहते हैं ना कोऑपरेशन एक्ट है, ऑलरेडी जिसे वो कहते हैं ना, इसके बड़े फैसेट्स हैं, लेकिन एक बिल आया है अमेरिकी कांग्रेस के अंदर कि हमें अगर कम्युनिस्ट चाइना, देखें लैंग्वेज चेक करें, communist China, it's not China. अब क्या for example when the Americans talk about Saudi Arabia, do they talk about के वहां पे जनाब अगर अथॉरिटेरियनिज्म है, अथॉरिटेरियन सऊदी अरेबिया, अथॉरिटेरियनिज्म है ना वहां पे, किंगशिप है ना, ठीक है जी। बहरहाल what do they say, communist China, बिल्कुल ठीक है, कम्युनिस्ट चाइना कहें जो मर्जी कहें, लेकिन the question is, I am telling this is about the level of, जिसे वो कहते हैं ना कि एक वो जो होता है कि इंटेंसिटी जो होती है, that's how they are looking at China. China को वो देख कैसे रहे हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट बिल आ रहा है, पाकिस्तान के खिलाफ है बिल सारे का सारा। उसके अंदर एक शिक जो है ना वो ये वो पाकिस्तान के बारे में भी है। उन्होंने कहा है जी कि हमें रिपोर्ट करें State Department and Defence Department, कौन रिपोर्ट करेगा, जारी बात है कांग्रेस के पास तो इतना नहीं है। हमें रिपोर्ट करें पाकिस्तान के बारे में कि क्या पाकिस्तान ऑफेंसिव फोर्स इस्तेमाल कर रहा है, दहशतगर्दी का इस्तेमाल कर रहा है, प्रॉक्सी ग्रुप्स का इस्तेमाल कर रहा है India के खिलाफ, और हमें बताया जाए ताकि हम पाकिस्तान को जो सिक्योरिटी असिस्टेंस है तो हम बंद करें अगर वो दी जा रही है। समझ रहे हैं बात को? आइंदा आने वाले दिन पाकिस्तान के लिए अमेरिका में अच्छे नहीं है। इमरान खान साहब की पार्टी बड़ी छलांगा मार रही है, बहुत छलांगे मार रही है कि पायन देखें जो है वो जबरदस्त किस्म की बात हो रही है इस वक्त जी, ट्रंप आ जाएगा, इमरान खान रिहा हो जाएगा, ये रिपब्लिकन आ गए, they are very harsh, you never know, you know, to to bear the wrath of the Republicans is not something, कोई आसान काम नहीं है। बहरहाल अब वो ये कह रहे हैं India के हवाले से क्या बात है, India को आसानी ही आसानी है। किस तरह आसानी है? अगर India रशिया से असला ले रहा है तो अंडर द काटसा सैंक्शंस उनको एग्जेम्पशन दी जाए, अगर जो काटसा सैंक्शंस हैं उसमें उनको एग्जेम्पशन दी जाए, लिमिटेड एग्जेम्पशन, मतलब ये कि यार तुसा ले लेना तो ले लो, हम ध्यान इधर कर लेंगे। लेकिन अगर टर्की ये काम करेगा, टर्की तेरी ऐसी दी तैसी, that's how they are doing it. ठीक है जनाब, India आपने लेना है आप लें, ओ भाई India आपसे पूछते ही नहीं है, मार्को रूबियो साहब से बंदा पूछे कि सर आप कह रहे हैं कि India को हम वेवर देंगे, भाई India आपसे पूछने को तैयार ही नहीं है। वो कहते हैं हमें जरूरत ही नहीं है आपसे पूछने की। India ने जब एस फोर हंड्रेड लिया था, India ने कोई अप्लाई किया था आपसे सैंक्शन कि हमें कार्ड से सैंक्शन ना लगाइएगा? आपकी जरूरत है। जब आपकी जरूरत होती है तो आप जिसको जो मर्जी बना देते हैं। आपको पाकिस्तान की जरूरत थी वॉर एंड टेरर में, उसामा बिन लादेन अलकायदा के खिलाफ सैंक्शंस भी खत्म कर दी, न्यूक्लियर हर चीज खत्म, और पैसा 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 आ गया। So it's all about interest, it's not about you don't see things. आज जिस तरह इसराइल की बात हो रही है, ठीक है, मतलब आपके इंटरेस्ट है, इससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। इंटरनेशनल लॉ, ह्यूमैनिटेरियन सपोर्ट, ये वो, इन चीजों का तो कोई, with every passing day because of media, digital media, people are trying to know how things are being shaped.
बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, ख़ास तौर पर यूएस, India, पाकिस्तान, चाइना, ये चार कंट्रीज इस खबर से मुतासर होंगे। यानी ये कि इनके लिए ही ये खबर है। और ख़बर ये है कि यूएस के सेनेटर मार्को रूबियो ने एक बिल टेबल किया है और इस बिल में ये बिल है यूएस एंड India के बीच सिक्योरिटी पैक्ट, सिक्योरिटी एक्ट, और ये India और यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका के बीच सिक्योरिटी एंड डिफेंस स्ट्रेंथन करने के लिए ये बिल पेश किया गया है मार्को रूबियो की तरफ से। लेकिन इस बिल में ये कहा गया है कि India को दहशतगर्दी के कोई भी थ्रेट्स हैं तो बताया जाए, रिपोर्ट किया जाए कि India के ख़िलाफ़ किसी कंट्री की तरफ से कोई दहशतगर्दी हो रही है, पाकिस्तान की तरफ से अगर भारत के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी है तो उसको रिपोर्ट किया जाए और हमें बताया जाए। ये एक इतनी बड़ी डेवलपमेंट है कि आने वाले दिन हमें ये बताएंगे कि ये खबर और ये बिल India के लिए कितना इम्पोर्टेंट, कितना अहम है और ये India को कैसे अपलिफ्ट करेगा, उसको दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो India का एक बहुत बड़ा कंसर्न रहता है उसके ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स कैसे India की मदद करेगा, इस बिल में ये बताया गया है। मैं आपको इसके सबसे पहले कुछ, इसके बहुत सारे पॉइंट्स हैं, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ये वो है ना, ये कुछ इस तरह की सिचुएशन हुई है कि सांप का कांटा जो है वो पानी भी ना मांगे। अगर हम इसको ये कहें तो वो जो है वो आ, गलत नहीं होगा। ये कुछ ऐसा ही हो गया, ऐसा ही वार हो गया है ये। आ, ये एक बहुत बड़ी जीत है India की, ये बहुत बड़ी विक्ट्री है कि कांग्रेस में एक ऐसा बिल, यूएस कांग्रेस में एक ऐसा बिल इंट्रोड्यूस किया जा रहा है जिसमें India के सिक्योरिटी के हवाले से कंसर्न्स पेश किए जा रहे हैं।